आपने कहा था कि बच्चों को योग या फिर भीत्री विज्ञान बच्पन में नहीं सिखाना चाहिए, तो फिर हमें मन में पवित्र विचार लाने और अपवित्र विचारों को रोकने की प्रक्रिया कब से शुरू करनी चाहिए? आपको ये पवित्र और अपवित्र विचार वाली भकवास किसने बताई? मैंने तू नहीं. विचार, आपके पास जिस भी तरह के विचार है, आप अपने मन में जो भी विचार पैदा करते हैं, वो उसी सूचना से पैदा हो रहे हैं, जो आपके अंदर पहले से भरी हुई है है कि नहीं? आप अदल बदल करके इसका उपयोग कर सकते हैं और लाखों नए विचार बना सकते हैं पर मूल रूप से विचार उस सूचना से पैदा होते हैं जो आपके अंदर पहले से ही भरी हुई है अगर आप मन में छानते रहेंगे कि कौन सा विचार पवित्र है और कौन सा पवित्र है तो आप और अगर आप अपवित्र विचारों को रोकने की और पवित्र विचार लाने की कोशिश कर रहें तो आप गए काम से इन तथाकति धर्मों ने जिन भी बातों को पाप बताया है वो बातें इनसानी मन की फुल टाइम एक्टिविटी बन गई है अगर उन्होंने लोगों को अकेला छोड़ दिया होता तो सभी अपने जुकाव के हिसाब से जहां जाना होता वहां चले जाते लेकिन अभी ऐसा नहीं है वो चीज़ें सभी के दिमाग में छप गई है चुकि उन्होंने कहा कि ये पाप है इसके बारे में मत सोचो लोग लगातार उनी चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं लोग कुत्ते बिल्यों जितने भी आजाद नहीं है सिर्फ इसलिए क्योंकि किसी ने उनके दिमाग में ये बाट डाल दी कि कुछ चीज़े पवित्र हैं और कुछ अपवित्र मुझे नहीं पता कि आपने 25 साल की उम्र में कौन सी अपवित्र चीज़ें सीखी थी मैं आज तक दुनिया में किसी भी अपवित्र चीज़ के संपर्क में नहीं आया हूँ मुझे नहीं पता कि आप कैसे 25 सालों में इन अपवित्र चीज़ों के संपर्क में आ गए मैंने दुनिया में कोई भी अपवित्र चीज़ नहीं देखी आपने देखिए मैंने दुनिया में कोई भी अपवित्र चीज नहीं देखी यहां अलग-अलग तरह के लोग हैं उनकी अलग-अलग परिशानिया, सीमाएं हैं और बक्वास है मुझे नहीं लगता कि यह अपवित्र है यह पवित्र होने की प्रक्रिया है मैं लोगों को पवित्रता के अलग-अलग स्तरों पर देख रहा हूँ और पहली बात तो यह कि पवित्रता और पवित्रता का ये विचार एक बहुती बड़ी बिमारी है आपके आसपास बस जीवन है आपके चारों और सिर्फ जीवन है अगर आप जीवन के कुछ पहलूओं पर पवित्रता का ठपा लगा देंगे और कुछ पहलूओं पर अपवित्रता का तो ये बहुत गंभीर समस्या है इस बात को समझिए कि ये समस्या उससे कहीं ज्यादा गंभीर है जितनी की लोगों को लगती है ये बहुत गंभीर है अभी दुनिया के बहुत से धर्मों और संस्कृतियों ने शरीर की मूल भूद जैविक प्रक्रिया पर ही अपवित्रता का ठपा लगा दिया है हाँ? आया ना? मूल भूद जैविक प्रक्रियां ही अपवित्र हैं कामुकता अपवित्र है एक महिला के मासिक चक्र अपवित्र है आप इसी से पैदा होते हैं तब तो आप भी अपवित्र है दुनिया के हर चीज अपवित्र है स्रिष्टी अपवित्र है अगर आपको ये शब्द पसंद है तो आप इसका इस्तिमाल कीजिए पर आप कौन होते हैं ये फैसला करने वाले कि क्या पवित्र है और क्या पवित्र जीवन इसी तरह से बनाएं, है ना? ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप जो कुछ भी करते हैं उसे कैसे करते हैं, है ना? आप कितनी जागरुकता के साथ उसे करते हैं वही चीज़ें सुन्दर बन सकती हैं वही चीज़ें बतसूरत बन सकती हैं ये इस पर निर्भर करता है कि कौन इसे कर रहा है और कैसे कर रहा है, है की नहीं, हा? खाना खाने जैसा सरल काम खाना खाना एक सुन्दर अनुभव हो सकता है इससे नकिवल पोशन मिलेगा बलकि अनुभव के स्थर पर भी एक सुन्दर अनुभव हो सकता है कोई ऐसे खाना खाता है हम उसकी ओर देखते हैं और उफ सब कुछ इस तरह किया जा सकता है है कि नहीं? कौन कर रहा है, काम कैसे किया जा रहा है, इसी बात से फर्क पड़ता है तो पवित्र और अपवित्र के इस पूर्वा ग्रहने इस मानवता को बुरी कदर बरबाद कर दिया है पवित्र विचार और अपवित्र विचार अरे अगर आप इसे अलग करना शुरू करते हैं तो आप गए काम से सारे विचार बस कच्रा हैं मूल रूप से वो अतीत के आपके सीमित अनुभव से पैदा हो रहे हैं ये विचार अपना गुजारा चलाने के लिए काम के हैं। आपने कुछ जानकारी कठी की, आप दुनिया में जिन्दा रहना चाहते हैं, तो ये जानकारी काम आएगी। अगर आप जीवन कोई देख रहे हैं, तो इन विचारों का कोई अर्थ नहीं है। कल क्या हुआ था? असल में इसका अभी इस पल में जो हो रहा है, उससे कोई लेना देना नहीं है, है की नहीं? पर दुनिया में अपना गुजारा चलाने के लिए आपको कुछ चीज़ें याद रखनी होंगी। आपको अपने पुराने ग्यान का इस्टेमाल करना होगा, दुनिया में अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए। लेकिन उसमें किसी भी चीज़ पर पवित्र और अपवित्र का ठपा मत लगाईए, यह आपके जीवन को पूरी तरह से अशांत कर सकता है। कोई भी चीज़ पवित्र नहीं होती, कोई भी चीज़ा पवित्र नहीं होती, जिंदगी जैसी है वैसी ही है, इसे सुन्दर बनाना या बदसूरत बनाना आपके उपर है, जीवन के हर पहलू को, हाँ? आपके जीवन के हर पहलू को, या तो आप खुबसूरत बना सकते हैं, या फिर बदसूरत. अगर आप जागरूख हैं, तो आप इसे खुबसूरत बनाएंगे. अगर आप विवश्ता से चीज़ें करते हैं, तो आप इसे बदसूरत बना देंगे. अगर आप जीवन का तो उसे खूबसूरत बनाया जा सकता है हर चीज को सबसे छोटी चीज से लेकर सबसे बड़ी चीज तक अगर आप उसे जागरूकता के साथ करते हैं तो हर चीज खूबसूरत बनाई जा सकती है और अगर आप उसे विवश्चता से करते हैं तो हर चीज बहुत बतसूरत बना कर दो कर दो